भारतीय जनता पार्टी ने जनता दल यूनाइटेड पर गठबंधन धर्म तोड़ने का आरोप लगाया और उसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव ने उप मुख्यमंत्री पद की शपथ ली और शपथ ग्रहण के बाद ही jdu कार्यालय में jdu के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने प्रेस वार्ता बुलाकर उल्टे भारतीय जनता पार्टी पर ही गठबंधन धर्म तोड़ने का आरोप लगा दिया और सीधे तौर पर कहा कि अब की भारतीय जनता पार्टी पहले वाली पार्टी नहीं रह गई है और अब की पार्टी जो है वो jdu के विधायकों को तोड़ लाती है। और इन्हीं सब तमाम परिस्थितियों को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एन डी ए गठबंधन से इस्तीफा दिया और अब महागठबंधन के साथ नई सरकार बनाने जा रहे हैं। क्या कुछ कह रहे हैं jdu के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह, हम आपको सुनाते हैं।
और माननीय मुख्यमंत्री जी ने पार्टी के सभी विधायक, विधानसभा के सदस्य, सभी विधान परिषद के सदस्य, बंद कर लीजिए ना आप, पार्टी के सभी सांसद, लोकसभा के, राज्यसभा के, सबों को आमंत्रित किया था उन्होंने और सबों से उन्होंने राय लिया, क्योंकि बहुत दिनों से सब लोग तरह तरह से मिलके मुख्यमंत्री जी को अपनी भावना व्यक्त करते रहते थे। तो कल उन्होंने लिया, करीब दो दर्जन से ज़्यादा लोगों ने अपनी राय व्यक्त की और सभी शत प्रतिशत लोगों ने यह कहा कि दो हज़ार बीस के विधानसभा के चुनाव में हम लोगों के, हमारे कार्यकर्ताओं के समर्थन से भारतीय जनता पार्टी जीती और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने हम लोगों को हराने का काम किया। सौभाग्यवश हम लोग जो यहाँ जीत के बैठे हैं, हम लोग जीत के आ गए उनके पूरी साजिश के खिलाफ थे। इसलिए ऐसी परिस्थिति में आप निर्णय लीजिए, हम लोग के साथ, उन लोगों के साथ रहना है कि नहीं रहना। और तब मुख्यमंत्री जी ने कहा हम अपनी पार्टी के साथियों की राय से सहमत हैं और हम आज के बाद राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन में नहीं रहेंगे। ऐसा विधायकों को, हमारे विधायकों को कोई नहीं तोड़ पाएगा। एक बात बता देते हैं, हमारे विधायकों को कोई तोड़ नहीं पाएगा। प्रयास तो राष्ट्रीय जनता दल पर कल कर रहे थे, आपका तो कुछ कुछ संबंध सब जगह है मनीष जी, पता लगा लीजिए। राष्ट्रीय जनता दल के लोगों को फोन कर रहे थे कि भाई रुक जाओ, किसी तरह तीन चार दिन रुक जाओ। तो ये सब काम वो लोग उधर करते हैं, इधर कोई उनका एजेंटे अब नहीं बचा। एक एक एजेंट था जिसको नीतीश कुमार जी पहचान लिए और विदा कर दिए, बेटिकट कर दिए।
अब तो बेटिकट कर दिए, तो अब कहाँ उनका कौन एजेंट यहाँ बचा है जिससे वो प्रयास करते। और इनकम टैक्स, सी बी आई और ed से हम लोग को क्या डर लगेगा? हम लोग कोई हम लोग कोई कंपनी चलाते हैं, है? हम लोग कोई कंपनी चलाते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं? जितना ही भी सी बी आई या ed लगाना है लगा ले, हम लोग को कोई फर्क नहीं पड़ता है। हम लोग की हम लोग का आमदनी हम लोग का कृषि से है, हम लोग का आमदनी हम लोग के वेतन से है, हम लोग का आमदनी जो घर है उसके किराया से है। इसके अलावा कोई आमदनी का स्रोत नहीं है। उनको जितना ed लगाना है लगा ले।
तो आपने सुना, राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने सीधे तौर पर कहा है कि भारतीय जनता पार्टी जो है वो अब पूरी तरह से बदल गई है और कहीं ना कहीं jdu को अंदर से खोखला करने की कोशिश कर रही थी, जिसके बाद नीतीश कुमार ने यह फैसला लिया है। वहीं उन्होंने सीधे तौर पर यह कह दिया कि हम सी बी आई और ed से डरने वाले लोग नहीं हैं, हम कोई कंपनी नहीं चलाते हैं, हम पार्टी चलाते हैं। हमारे ऊपर कोई भ्रष्टाचार के या किसी चीज़ के आरोप नहीं लगे हैं कि जिस वजह से हमारे ऊपर सी बी आई और ed का छापा पड़े। यानी कि सीधे तौर पर केंद्र सरकार को चेतावनी दे दी है कि गठबंधन आपसे टूटने के बाद अब आप हमारे ऊपर शिकंजा नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमारी कोई गलती नहीं है, हम पूरी तरह से पाक साफ है। ये दावा किया है jdu के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने। बिहार में अब नई सरकार बन गई है और ये सरकार महागठबंधन की है और अब jdu, राजद और बीजेपी सभी के बोल बदले बदले से नजर आ रहे हैं। आगे क्या कुछ अपडेट्स होंगी वो भी हम आपके साथ जरूर साझा करेंगे। तब तक के लिए बने रहें the H D news के साथ और देखते रहें the H D news.
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।
अगर आप भी यूपीएससी या जेपीएससी परीक्षा में सफल होना चाहते हैं तो अभी ज्वाइन कीजिए द प्रयास इंडिया रांची को। द प्रयास इंडिया रांची में आपको best faculty, counselling sessions, study material के साथ टेस्ट सीरीज की भी व्यवस्था उपलब्ध है। तो देर किस बात की, अभी ज्वाइन करें द प्रयास इंडिया रांची। और अधिक जानकारी के लिए आप eight three five five nine five one six zero three पर कॉल करें या फिर the Prayas India dot com पर विजिट करें।